आठ अट्टूबर का राशिक्फल आपके लिए कैसा रहने वाला है? आएके कर सभी राशियों पर नजर डाल लेते हैं मेश राशी दिन आपके लिए सुखद रहने वाला है लंबे संघर्ष के बाद परिशानियों से कुछ राहत मिलेगी अपनी आएको ध्यान में रखकर व्या करें विशब राशि दिन आपके लिए शुब वा मांगलिक रहने वाला है दैनिक आवश्यक्ताओं के खरिदारी पर कुछ धन व्या करेंगे परिवार में सुख वा सम्रिद्धी आएगी मिथुन राशि दिन आपके लिए धन के दृष्टिकोंड से बहतर रहने वाला है व्यवसाय के कुछ पुरानी योजनाओं का लाभ उठाएंगे धन के मामले में आपको भाग का भरपूर साथ मिलेगा करकराशि दिन आपके लिए थोड़ा तनाव गरस्त रहने वाला है भाई बहन के विवाह की चिंता सता सकती है सरकारी नौकली से जोड़े जातकों का ट्रांसफर हो सकता है सिंग राशि दिन आपके लिए मध्यम रूप से फलदायक रहेगा अपने आलस से को त्याग ना होगा लक्ष को निर्धारित कर उस पर आगे बढ़े कर्ण्याराशि दिन आपके लिए काफी व्यस्तता भरा रहेगा थकान, सिर्दर्द, आदि समस्याएं परिशान कर सकती है सायंकाल का समय अपने मित्रों के साथ घूमने फिरने में व्यतीत करेंगे तुलाराशि दिन आपका परुपकार के कारे में व्यतीत होगा सारा दिन दूसरों की मदद करने में व्यतीत करेंगे जीवन साथी की सलाथ बसहयोगी अविश्यक्ता है विश्यक राशि दिन आपके लिए सकरात्मत पढ़नाम लेकर आएगा मन में गलत विचारों को आने से रोक ना होगा अधिकारी आपसे कुछ निराश हो सकते हैं धन राशि दिन आपके लिए सामान रहने वाला है आप अपने लाग से संतुष्ट नहीं होगे परिवार के सदस्यों के साथ देवदर्शन की आतरा पर जाने का प्लैन बना सकते हैं मकर राशि दील के फानल होने से कोई शुप सुचना प्राप्थ होगी धार्मिक वा सामाजिक कारिक्रम में भाग लेंगे आपके मान सम्मान में वृद्धी होगी कुम्भ राशि दिन आपके लिए कुछ खास रहने वाला है आपकी उच अधिकारियों से घनिश्टता रहेगी व्यापार में वैस्तता अधिक रहेगी मीन राशि दिन आपके लिए उत्नम रूप से फलदायक रहेगा अध्यात्म के प्रति आपकी रूची बड़ी दिखेगी आपके उन्रती के सभी मार्ग प्रशास्त होंगे वीडियो डेस्क अमरुजाला डॉट कॉम अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें